हेलो दोस्तों, उत्तराखंड की पाठशाला में आपका स्वागत है। ये है उत्तराखंड भूगोल test संख्या सात, राज्य के ग्लेशियर। यहाँ हम देखेंगे उत्तराखंड राज्य में स्थित ग्लेशियरों से संबंधित प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं test संख्या सात, उत्तराखंड राज्य के ग्लेशियर। हमारा जो पहला प्रश्न आज का होगा वो है, उत्तराखंड का दूसरा सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन है? अगर इन चार ऑप्शंस की बात की जाए, गंगोत्री, बंदरपूंछ, मिलम और पिंडारी, तो उत्तराखंड का सबसे बड़ा ग्लेशियर या दूसरा सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन है? तो इसका जो सही आंसर यहाँ पर होगा वो होगा ऑप्शन संख्या डी, पिंडारी ग्लेशियर। पिंडारी उत्तराखंड का दूसरा सबसे बड़ा ग्लेशियर है, जबकि उत्तराखंड का सबसे बड़ा ग्लेशियर है गंगोत्री, जो उत्तरकाशी जिले में स्थित है और भागीरथी का उद्गम स्थल भी है, उद्गम क्षेत्र भी यहीं से है। अगला जो ग्लेशियर यहाँ पर है मिलम, मिलम पिथौरागढ़ में स्थित है और राज्य का तीसरा बड़ा ग्लेशियर है। तो राज्य का सबसे बड़ा ग्लेशियर गंगोत्री है, दूसरा बड़ा ग्लेशियर पिंडारी है, जबकि तीसरा बड़ा ग्लेशियर मिलम है। अगर हम बात करें कि राज्य में सिर्फ केवल कुमाऊं में विस्तृत सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है, तो मिलम कुमाऊं का सबसे बड़ा ग्लेशियर है, जो पूर्ण रूप से कुमाऊं में ही है। पिंडारी की बात करें तो इसका जो क्षेत्र है, ग्लेशियर का जो क्षेत्र है, वो तीन जिलों से होता हुआ चलता है। जैसे चमोली में ये फैला हुआ है, बागेश्वर में फैला हुआ है और पिथौरागढ़ में भी फैला हुआ है। मुख्य रूप से बागेश्वर ज़िले में है, लेकिन चमोली और पिथौरागढ़ में भी इसका विस्तार है, जिस कारण ये कुमाऊं और गढ़वाल दोनों में फैला माना जाता है। शुद्ध रूप से कुमाऊं में मिलम सबसे बड़ा ग्लेशियर माना जाता है। ठीक, अगला हमारा प्रश्न है, डोरियानी या डोकरियानी हिमानी किस जिले में स्थित है? चमोली, बागेश्वर, उत्तरकाशी एवं पिथौरागढ़। डोरियानी हिमानी की बात करें तो डोरियानी हिमानी स्थित है उत्तरकाशी जिले में। इसे डोकरियानी भी कहा जाता है और इसकी विशेषता ये है कि यहाँ से एक नदी निकलती है जिसका नाम है दिनगाड़, और दिनगाड़ जो नदी डोकरियानी हिमानी से निकलती है ये सहायक नदी है भागीरथी नदी की, जो एक भुक्की नामक स्थान पर भागीरथी नदी में मिल जाती है। आगे हम देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, अलकापुरी बांक हिमानी किस ग्लेशियर हेतु प्रयुक्त अन्य नाम है? बद्रीनाथ, स्वर्गारोहिणी, छिपराबमक और सतोपंथ। किसे अलकापुरी बांक हिमानी भी कहा जाता है? तो यहाँ पर जो सही उत्तर होगा वो होगा उत्तर संख्या चार, सतोपंथ। सतोपंथ को अलकापुरी बांक हिमानी भी कहते हैं। इसकी अगर स्थिति देखें तो ये चमोली जिले में स्थित है, जबकि अन्य यहाँ पर ग्लेशियरों को देखें तो बद्रीनाथ भी चमोली जिले में स्थित है। छिपराबमक की बात करें तो ये भी चमोली जिले में स्थित है, जबकि स्वर्गारोहिणी की बात करें तो उत्तरकाशी जिले में स्वर्गारोहिणी पर्वत एवं ग्लेशियर दोनों स्थित हैं।
अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्लेशियर पिथौरागढ़ में स्थित है? चार ग्लेशियर यहाँ पर हैं, इनमें से तीन पिथौरागढ़ के नहीं हैं, एक पिथौरागढ़ में स्थित है। तो कौन सा वो ग्लेशियर है जो पिथौरागढ़ में स्थित है? तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा कोसा, जादूंग, सुंदरढूंगा एवं पिनौरा में से, तो वो सही आंसर होगा उत्तर संख्या चार पिनौरा। पिनौरा पिथौरागढ़ में स्थित है, जबकि कोसा, जादूंग और सुंदरढूंगा यहाँ नहीं है। कोसा की बात करें तो ये पश्चिमी धौली गंगा क्षेत्र में चमोली में स्थित है। जादूंग की बात करें तो ये जादूंग क्षेत्र या जादूंग दर्रे के आसपास उत्तरकाशी में ये स्थित है। जबकि सुंदरढूंगा की बात करें, सुंदरढूंगा इसने होना था, ये सुंदरढूंगा बागेश्वर जिले में स्थित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी हिमानी बागेश्वर में स्थित है? एक ग्लेशियर बागेश्वर का है, बाकी अन्य जिलों के हैं। तो ये सही आंसर यहाँ पर होगा इन सभी ऑप्शंस में से कफनी हिमानी। कफनी हिमानी बागेश्वर की है, बाकी अन्य हिमानियाँ अन्य जिलों से संबंधित हैं। जैसे कलेयू की बात करें तो ये रुद्रप्रयाग से संबंधित है, केदारनाथ के पीछे कलेयू ग्लेशियर है। जैजम की बात करें तो जैजम ग्लेशियर पिथौरागढ़ में स्थित है, जबकि चंपासर ग्लेशियर की बात करें तो ये उत्तरकाशी में स्थित है। अगर हम बागेश्वर के अन्य ग्लेशियरों की बात करें तो यहाँ पर कुछ अन्य ग्लेशियर हैं, जैसे यहाँ पर एक ग्लेशियर है मैकतोली। प्रसिद्ध ग्लेशियरों में यहाँ पर मैकतोली एक ग्लेशियर है। इसके साथ साथ यहाँ पर पिंडर पिंडारी भी है, साथ साथ सुंदर ढूंगा भी है। एक अन्य है सुखराम, बागेश्वर में ही सुखराम भी एक ग्लेशियर है और साथ साथ तारकोट भी यहाँ पर एक ग्लेशियर है। इसके साथ एक अन्य ग्लेशियर यहाँ पर है जिसका नाम है मयकोटली, मयकोटली। तो ऐसे यहाँ पर कुछ ग्लेशियर हैं जैसे मैकतोली, पिंडारी, सुंदरढूंगा, सुखराम, तारकोट एवं मयकोटली। अगला हमारा प्रश्न है, भागीरथी खरक ग्लेशियर, भागीरथी खरक ग्लेशियर किस ग्लेशियर के साथ मिलकर लटकती घाटी का निर्माण करता है? एक घाटी बनाएगा जो लटकती घाटी होगी, किसके साथ? लटकती घाटी एक भौगोलिक विशेषता है जो हिमालयी क्षेत्रों में या हिम द्वारा निर्मित होती है, और ये विशेषता उत्तराखंड में कौन सी, कौन सा ग्लेशियर भागीरथी खरक ग्लेशियर के साथ मिलकर बनाता है? तो इसका सही आंसर है सतोपंथ ग्लेशियर। सतोपंथ और भागीरथी खरक ग्लेशियर दोनों चमोली जिले में स्थित हैं और चमोली जिले के दोनों ग्लेशियर आपस में लटकती घाटी का निर्माण करते हैं। लटकती घाटी का अर्थ है जब एक ग्लेशियर दूसरे ग्लेशियर पर अटक जाता है या दूसरे ग्लेशियर को जल पहुंचाता है। ग्लेशियर का अर्थ है पिघलती बर्फ की नदियाँ। ये बर्फ की नदियाँ जैसे हैं और ये एक दूसरे को जल प्राप्त या जल देती हैं। तो ऐसी स्थिति में जब एक ग्लेशियर दूसरे ग्लेशियर को जल देता है और ऐसा प्रतीत होता है कि वो उस पर टिका हुआ है, उसे लटकती घाटी कहते हैं। तो सतोपंथ एवं भागीरथी खड़क ग्लेशियर चमोली जिले में लटकती घाटी का निर्माण करते हैं और अलकनंदा नदी का उद्गम इन्हीं क्षेत्रों से है। यहाँ पर अन्य हिमानियों की बात करें तो बंदरपूंछ हिमानी उत्तरकाशी जिले में स्थित है और यमुनोत्री प्रवाह क्षेत्र में आती है। स्वर्गारोहिणी हिमानी भी उत्तरकाशी में स्थित है और टोंस नदी की सुपिन धारा इस तरफ से निकलती है। जबकि गंगोत्री नदी की गंगोत्री की बात करें तो यहाँ से भागीरथी नदी जल प्राप्त करती है। अगले प्रश्न को हम देखें तो अगला प्रश्न है, चतुरंगी एवं स्वच्छंद ग्लेशियर किस जिले में स्थित है? ग्लेशियर का नाम है चतुरंगी एवं स्वच्छंद। ये दोनों प्रमुख ग्लेशियर हैं और किस जिले में स्थित हैं? तो जो सही आंसर यहाँ पर होगा वो होगा ए, उत्तरकाशी जिला। उत्तरकाशी जिले में स्थित हैं चतुरंगी एवं स्वच्छंद ग्लेशियर। और विशेषता है कि गंगोत्री ग्लेशियर के साथ साथ ये जुड़े हुए हैं, इस क्षेत्र में हैं जहाँ पर भागीरथी जल प्राप्त करती है। तो गंगोत्री के साथ जुड़े हुए ग्लेशियर हैं चतुरंगी एवं स्वच्छंद ग्लेशियर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक हिमानी उत्तरकाशी में स्थित नहीं है? यहाँ पर जितनी भी हिमानियाँ हैं उनमें से एक ग्लेशियर ऐसा है जो उत्तरकाशी का नहीं है, तो कौन सा वो ग्लेशियर होगा? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन संख्या या डी, गोवन खना। रक्तवन की बात करें तो उत्तरकाशी में स्थित है। अरवा हिमानी की बात करें तो अरवा हिमानी, अरवा ताल, अरवा नदी उत्तरकाशी में ही ये क्षेत्र है। ये अरवा नदी गंगोत्री या भागीरथी के पास आती है, सबसे पहले एक नदी, एक धारा। अगला है चतुरंगी। चतुरंगी की बात करें तो ये भी गंगोत्री ग्लेशियर क्षेत्र में है और उत्तरकाशी में है। गोवनखना पिथौरागढ़ में स्थित एक ग्लेशियर है। पिथौरागढ़ में बहुत सारे ग्लेशियर हैं, उन्हीं में से एक है गोवनखना ग्लेशियर, जहाँ से उद्गमित होती है एक नदी जिसका नाम है पूर्वी धौली गंगा या दारमा जिसे आप कहते हैं। अगला प्रश्न है, चौराबाड़ी हिमानी किस जिले में स्थित है? ये ग्लेशियर कहाँ पर है? तो चौराबाड़ी ताल की अगर आप बात करें तो वो रुद्रप्रयाग क्षेत्र में है और रुद्रप्रयाग में केदारनाथ मंदिर के पीछे जो चौराबाड़ी ताल है वो इसी ग्लेशियर से जल प्राप्त करता है, चौराबाड़ी ग्लेशियर से। अगला हमारा प्रश्न होगा, निम्नलिखित में से एक हिमानी पिथौरागढ़ में स्थित नहीं है। कौन सी वो हिमानी ऐसी है इनमें से जो पिथौरागढ़ में स्थित नहीं है? तो अगर बात करें इनकी नामों की देखें तो नामिक जो हिमानी है वो पिथौरागढ़ में स्थित है, यहाँ से पूर्वी रामगंगा नदी जल प्राप्त करती है। आगे बात करें संकल्पा की, तो संकल्पा नामक हिमानी भी पिथौरागढ़ जिले में है। पॉन्टिंग नामक हिमानी भी पिथौरागढ़ जिले में है, ये भी उसी क्षेत्र में आती है जहाँ पूर्वी रामगंगा है। आगे बात करेंगे कंपेनियन की, तो कंपेनियन की बात करें तो ये रुद्रप्रयाग में स्थित एक ग्लेशियर है जो रुद्रप्रयाग में केदारनाथ मंदिर के पीछे कलेयू के साथ चौराबाड़ी ग्लेशियर के साथ खड़ा है। यही कंपेनियन ग्लेशियर है जो आपदा का कारण था, चौराबाड़ी ताल में टूटकर इसका बड़ा हिस्सा गिर गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक ग्लेशियर चमोली जिले में स्थित नहीं है, बाकी तीन चमोली जिले के हैं। तो देखें इनको, दूनागिरी की बात करें तो दूनागिरी चमोली जिले का ही ग्लेशियर है, जबकि दूसरा ग्लेशियर जो बागनी है, बागनी भी चमोली जिले में ही स्थित है। अगला बात करें मयकोटली, तो मयकोटली जो ग्लेशियर है ये बागेश्वर जिले का ग्लेशियर है। मैकतोली और मैकोटली ये दोनों बागेश्वर जिले में हैं, तो यही सही आंसर है, ये चमोली में नहीं है। अन्य जो ग्लेशियर है कोसा, तो इसकी बात करें तो ये पश्चिमी धौली गंगा क्षेत्र में है कोसा ग्लेशियर, तो ये भी चमोली का ही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक सुमेलित नहीं है या असुमेलित है, कौन सा एक जोड़ा सही नहीं है? तो यहाँ पर देखें तो जंस्पर उत्तरकाशी ये बिल्कुल सही जोड़ा है, जंस्पर हिमानी उत्तरकाशी में ही है। पनपतिया रुद्रप्रयाग, तो पनपतिया ग्लेशियर रुद्रप्रयाग में है, बिल्कुल सही है। कैलाशमन पिथौरागढ़, कैलाशमन जो ग्लेशियर है वो पिथौरागढ़ में नहीं है, ये कैलाशमन ग्लेशियर है उत्तरकाशी जिले में। आगे बात करें खतलिंग की, तो खतलिंग ग्लेशियर टिहरी में है, बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न है, स्वर्गारोहणी ग्लेशियर किस जिले में है? कई लोगों को लगता है ये चमोली में है, लेकिन ऐसा नहीं है। स्वर्गारोहणी ग्लेशियर उत्तरकाशी जिले में स्थित है। स्वर्गारोहणी ग्लेशियर की विशेषता है कि जो एक टोंस की एक मुख्य धारा है वो स्वर्गारोहणी से निकलती है, जिसका नाम है सुपिन। सुपिन नदी उत्तराखंड के क्षेत्रों में स्वर्गारोहणी से ही निकलती है। इसी क्षेत्र में आपका हरकीदून बुग्याल भी है, इसी क्षेत्र में गोविंद राष्ट्रीय उद्यान भी है। ठीक, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्लेशियर उत्तरकाशी में नहीं है? तीन ग्लेशियर उत्तरकाशी के हैं, एक उत्तरकाशी का नहीं है, तो कौन सा वो ग्लेशियर होगा? अगर हम यहाँ पर देखें तो वो ग्लेशियर है हीरामणि ग्लेशियर। हीरामणि की बात करें तो ये ग्लेशियर है पिथौरागढ़ का। बाकी कीर्ति ग्लेशियर, रक्तवन ग्लेशियर और चांगथांग ग्लेशियर सभी उत्तरकाशी के हैं, हीरामणि पिथौरागढ़ में है। अगला प्रश्न है, पूर्ण रूप से कुमाऊं में स्थित सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है? जो पूर्ण रूप से कुमाऊं में स्थित है वो सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है? तो मिलम, नामिक, रालम और पॉन्टिंग की बात करें तो इन चारों में से ये सभी के सभी वैसे पिथौरागढ़ के ग्लेशियर हैं, सभी के सभी पिथौरागढ़ के हैं। और इनमें से अगर हम बात करें मिलम हिमानी की, तो मिलम हिमानी कुमाऊं की सबसे बड़ी हिमानी है, जबकि उत्तराखंड का तीसरी बड़ी ये ग्लेशियर या हिमानी है, जबकि दूसरे स्थान पर पिंडारी है, वो कुमाऊं में भी विस्तृत है और इसके साथ गढ़वाल क्षेत्र अर्थात चमोली जिले में भी फैला हुआ है। ठीक, अगला प्रश्न है, पिंडारी ग्लेशियर का विस्तार किस जिले में नहीं है? पिंडारी तीन जिलों में फैला हुआ ग्लेशियर है, इन चार जिलों में से किस जिले में उसका विस्तार नहीं है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पौड़ी। पौड़ी में पिंडारी ग्लेशियर का कोई विस्तार नहीं है और पिंडारी का ग्लेशियर का विस्तार पौड़ी में हो भी नहीं सकता है, क्योंकि पौड़ी महान हिमालय में नहीं बसा है और जहां महान हिमालय नहीं है वहां ग्लेशियरों की संभावना भी नहीं है, वहां हिमालय की बड़ी चोटियां हैं ही नहीं।
अगला प्रश्न है, जोधार एवं चंपासर ग्लेशियर किस जिले में स्थित हैं? दो ग्लेशियर हैं, जोधार एवं चंपासर, प्रसिद्ध हैं, किस जिले में स्थित हैं? तो इनकी बात करें तो इनका सब सही आंसर है वो है उत्तरकाशी जिला। यहाँ पर है चंपासर ग्लेशियर एवं जोधार ग्लेशियर। अगला प्रश्न है, सुखराम ग्लेशियर किस जिले में स्थित है? तो हम बात कर चुके हैं बागेश्वर के ग्लेशियरों की। हमने कहा था कि मैकतोली, कफनी, पिंडारी, सुंदरढूंगा, सुखराम, तारकोट, मैकोटली, ये सभी बागेश्वर के ग्लेशियर हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक ग्लेशियर पिथौरागढ़ में स्थित नहीं है, वो कौन सा है? तीन पिथौरागढ़ के हैं, एक नहीं है। तो देखें तो पिनौरा ग्लेशियर ये बिल्कुल पिथौरागढ़ का है। कलगंगा ग्लेशियर या हिमानी ये भी पिथौरागढ़ की है। मेओला ग्लेशियर ये भी पिथौरागढ़ का एक ग्लेशियर है, मेओला। स्वच्छंद एक ऐसा ग्लेशियर है जो उत्तरकाशी का ग्लेशियर है, न कि पिथौरागढ़ का। अभी इसके बारे में बात कर चुके हैं, चतुरंगी और स्वच्छंद ये उत्तरकाशी में है। अगर हम पिथौरागढ़ के कुछ अन्य ग्लेशियरों की बात करें तो यहाँ पर आपने रालम नाम सुना होगा, साथ साथ मिलम, सोना यहाँ पर एक ग्लेशियर है, बाल्टी एक ग्लेशियर यहाँ पर है, जैजम हमने अभी बात की थी, आ, संकल्पा भी हम कह चुके हैं और मेहोला भी हम कह चुके हैं, गोवन खना की बात भी हो चुकी है, हीरामणि की बात भी हो चुकी है। तो ये सभी पिथौरागढ़ पिथौरागढ़ के ग्लेशियर हैं। एक बार फिर नाम लूँ तो हीरामणि, पॉन्टिंग, नामिक, काली, पिनौरा, रालम, मिलम, सोना, बाल्टी, बम्पा, संकल्पा, मेउला, गोवनखना, ये सभी ग्लेशियर पिथौरागढ़ के हैं। अगला प्रश्न देखें या अंतिम प्रश्न देखें तो वो है उत्तराखंड का सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन है? ये हम सभी को पता है कि उत्तराखंड में एक बहुत बड़ा ग्लेशियर है, ये भारत का तीसरा सबसे बड़ा ग्लेशियर माना जाता है, ये है गंगोत्री ग्लेशियर। उत्तराखंड का सबसे बड़ा ग्लेशियर है एवं भागीरथी नदी के उद्गम क्षेत्र में आता है। इसके साथ साथ बात करें तो उत्तराखंड में ग्लेशियरों के लिए एक शब्द का प्रयोग अन्य किया जाता है, वो है बरम। बरम शब्द, बमक, बमक शब्द का प्रयोग ग्लेशियरों के लिए किया जाता है। तो ये शब्द ग्लेशियर के लिए प्रयुक्त नाम है बमक। ठीक, तो यही थे आज के प्रश्न। धन्यवाद दोस्तों।